दोस्तों ये computer basic जानकारी का video number 8 है जिसमें मैं आप सभी को computer के सभी function की shortcut के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपने अपने keyboard में देखा होगा F1 से लेकर F12 तक होती है आज मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि जो आपके keyboard में F1 से लेकर के F12 तक जो button होते हैं आखिर उनका काम क्या होता है और उन्हें इस्तमाल कैसे करते हैं दोस्तों जो keyboard में functions की होते हैं उसके लिए बस एक ही video काफी है पूरा detail में मैं आप सभी को समझाने वाला हूँ कि F1 button से क्या होता है F2 button से क्या होता है F3 button से क्या होता है और इसको मैं आपको practically करके भी दिखाऊंगा कि देखिए F1 button से ये चीज होती है F2 button से ये चीज होती है इसी तरीके से हम लोग F12 button से देखेंगे कि आखिर क्या क्या होता है ऐसे में दोस्तों अगर आप भी जो है computer की basic जानकारी सीख रहे हो तो मेरे भाई आप इस वीडियो को पूरा देखिए इस वीडियो के अंदर मैंने पूरा explain करके समझाया है कि F1 से क्या होता है F2 से क्या होता है F3 से क्या होता है तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और पूरा last तक का देखिए मैंने इस वीडियो में पूरा complete function की shortcut के बारे में बताया है Hello दोस्तो मेरा नाम है गुलाब और आप सभी का स्वागत है गुलाब गुरु कम्प्यूटर स्मार्ट क्लास में दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिएगा और अभी तक आपने चानल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाईएगा इसी से आपको हमारी latest वीडियो के notification मिलने वाले हैं देखे दोस्तो आप लोगों की सहूलियत के लिए मैंने यहाँ पर जो है F1 से लेकर के F12 तक जितने भी shortcut बनते हैं उन सभी के बारे में पूरा complete लिख करके यहाँ पर रखा है ताकि जो भी बाते मैं आपको समझाओं वो आपको अच्छे से समझाए बारी बारी से हम लोग F1 से लेकर के F12 तक सभी बटन से क्या होता है इसके बारे में complete जानकारी सीखेंगे वो भी practically तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि F1 बटन से क्या होता है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ F1 बटन से help center open होता है किसी भी software का help and support center open करने के लिए आपको keyboard से F1 बटन को इस्तमाल करना होता है यहाँ पर मैं आपको एक और जानकारी बता दूँ कि अगर आपको keyboard के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि F1 से लेकर के F12 बटन तक ही यही होते हैं जो कि आपको keyboard पर दिखाई दे रहे हैं अगर मैं आपको बोलूँगा कि F1 बटन दबाईए तो आपको सिर्फ F1 ही बटन दबाना है अगर मैं आपको बोलूँगा F2 बटन दबाईए तो आपको keyboard से सिर्फ और सिर्फ F2 बटन को ही दबाना है इसी तरह के से अगर मैं बोलूँगा F4 बटन दबाईए तो F4 को बटन को दबाना है लेकिन जब मैं बोलूँ गा alt के साथ F4 बटन दबाईए तो आपको यहाँ पर यह alt बटन है और यहाँ पर यह alt बटन है दोनों में से आप किसी भी बटन को दबा के रखना है और इसके बाद F4 बटन दबाना है अगर मैं बोलूँ गा कि आप जो है बोलूँगा single सिर्फ की F1 बटन दबाईए तो आपको F1 बटन ही दबाना है अगर मैं बोलूँगा कि windows के साथ या फिर alt के साथ या फिर control के साथ F1 बटन दबाईए तो आपको उसको दबा के रखना है इसके बाद इसको दबाना है चलिए बीच बीच में मैं आपको सभी को ये सब चीजे सिखाता रहूँगा तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि keyboard से अगर आप F1 बटन दबाते हैं तो किसी भी software का help and support center open होता है तो देखिए अभी के time में मैं MS Word software में हूँ अगर मैं यहीं पर keyboard से सिर्फ F1 बटन दबाता हूँ तो देखिए MS Word का help and support ये option है यहाँ पर loading ले रहा है load लेने के बाद देखिए MS Word का help and support पूरी इस तरीके से खुल चुगा है वहीं दोस्तों अगर मैं chrome browser में आ करके और keyboard से अगर F1 बटन दबाता हूँ तो chrome browser का help and support option यहाँ पर खुल गर गे इस तरीके से आता है तो किसी भी browser के या फिर किसी भी software के help and support option को हम जो है F1 बटन से चालू करते हैं अब बात कर लेते हैं कि keyboard में जो F2 बटन होता है उसका क्या काम होता है तो keyboard के F2 बटन का इस्तमाल हम लोग किसी भी file को rename करने के लिए करते हैं और साथ ही print preview देखने के लिए करते हैं किसी भी file या folder को पहले आपको mouse से उस पर click करना होगा इसके बाद आपको keyboard से F2 बटन प्रेस करना होगा और आप उस file या folder को rename कर सकते हैं जैसे कि example के लिए मैं यहाँ पर screen पर आ चुका हूँ और मालीचे मुझे यह जो file दिख रही है इसका नाम change करना है तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है इस पर एक बार click कर देना है mouse से इसके बाद आपको क्या करना है keyboard से सिर्फ और सिर्फ F2 बटन को दबाना है जैसे ही आप F2 बटन को दबाओगे तो देखे यहाँ पर cursor जो है activate हो चुका है अब जो है आप जो भी नाम रखना चाहते हो यहाँ पर वो नाम आपको यहाँ पर टाइप कर दिना है इसके बाद आप जैसे ही keyboard से इंटर बटन दबाओगे या फिर यह जो desktop है यहाँ पर mouse को कहीं प F2 बटन से आप फाइल को rename कर सकते हैं लेकिन फाइल को print preview देखने के लिए आपको अपने keyboard से control के साथ F2 बटन दबाना होगा जैसे कि मान लीजिए यह मैंने एक document बनाया है और मैं इसे print preview देखना चाहता हूँ तो मुझे keyboard से क्या करना है control बटन को दबाके रखना है इसके आप देखोगे यहाँ पर जो है print preview का इस तरीके से option दिखाई देगा तो control के साथ F2 बटन दबा करके आप जो है किसी भी document का किसी भी file का print preview भी देख सकते हैं अब मैं आपको बताता हूँ F3 function की के बारे में कि आखिर keyboard से अगर आप जो है F3 बटन प्रेस करते हो तो उससे क इंटरनेट पर किसी भी जगह F3 की को प्रेस करने से search का option open होता है इस समय हम लोग जो है chrome browser पे हैं और यहाँ पर मैंने एक website open किया है जैसे आप कोई भी browser में कोई भी website पर जाते हो और वहाँ पर जो है आप keyboard से F3 बटन प्रेस करोगे तो आप उपर की side में देखोगे search का option आजाएगा और यहाँ पर जो भी आप keyword जो भी text type करोगे उससे मिलते जुलते यहाँ पर text नीचे की side में जो है highlight हो जाएगे यानि इस post में इससे मिलते जुलते जितने भी text होंगे वो इस तरीके से highlight हो जाएगे साथ ही जितने text होंगे उसकी यहाँ पर संख्या भी द दबाते हो तो देखो कि यहाँ पर आपका जो search bar का जो cursor है वो active हो चुका है और यहाँ पर आप जो जो भी type करके उसको search करोगे तो उससे rated जीतने भी folder होंगे वो इस तरीके से open हो जाएगे वहीं दोस्तो F3 button का एक और कमाल का काम है जो कि आपको shift के साथ F3 button दबाना होता ह जैसे कि for example के लिए यह मैंने एक document तयार किया है और मैं इसे जैसे ही select कर लेता हूँ इसके बाद मैं keyboard से shift के साथ F3 button दबाऊंगा तो देखो कि सारे की सारे letter capital letter में हो चुके हैं अगर आप इन्हें दोबारा से small letter में convert करना चाहो तो shift के साथ F3 button जब आप दबाऊंगे तो जैसे small letter में हो जाएंगे यानि कि shift के साथ अगर आप F3 button दबाते हो तो आप जो है अपने test का lowercase और uppercase चेंज कर सकते हो shortcut से दोस्तों अब बात कर लेते हैं F4 function key के बारे में तो F4 button से आप जो है अगर आप Microsoft का age browser इस्तमाल करते हो तो आप जो है direct इसकी search बारे में F4 button दब करके जा सकते हो जैसे कि मैं यहां पर आ गया हूं और keyboard से मैं जैसे ही F4 button दबाऊंगा तो देखो कि हम लोग इस browser के search browser में आ गये हैं और यहां पर हम लोग कुछ भी search कर सकते हैं और वहीं दोस्तों अगर आप alt के साथ जो है F4 button दबाते हो तो आप जो है अपने computer को shutdown भी कर सकते हो जैसे कि मैं देखिए यह Microsoft Edge की जो window खुली है यहां पर आने के बाद मैं जो है keyboard से alt के साथ F4 button दबाता हूं तो देखिए direct हम जो है Microsoft Edge से जो है बाहर आ गए हैं वहीं दोस्तों अगर आप जो है desktop पर आने के बाद अपने keyboard से alt button दबा करके F4 button दबाते हो तो आप जो है shutdown की window आ गई है और यहां से आप जो है अपने computer को switch कर सकते हो, sign out कर सकते हो, sleep mode में डाल सकते हो, shutdown कर सकते हो और restart भी कर सकते हो तो दोस्तों F4 button के द्वारा हम लोग Microsoft Edge का search bar open कर सकते हैं और अगर alt के साथ F4 button दबाएं तो shutdown भी कर सकते हैं और किसी window को direct close भी यानि बंद दोस्तों अब बात कर लेते हैं F5 function key के बारे में तो F5 function key का button ज्यादा तर हम लोग जो है refresh करने के लिए करते हैं और किसी भी file को या फिर internet browser को reload करने के लिए करते हैं जैसे कि for example मैं desktop पर आ गया हूँ और normally हम लोग जो है इस तरीके से refresh करते हैं लेकिन दोस्तों अगर आप अपने keyboard से F5 button दबाते हो तो देखोगे कि आपके computer यहाँ पर refresh हो रहा है तो F5 से आप refresh कर सकते हो वहीं दोस्तों किसी भी browser को reload करने के लिए भी F5 button का इस्तमाल किया जाता है जैसे कि देख सकते हो हम लोग इस website पर हैं और इस website को हमें reload करना है तो हम keyboard से F5 button दबाएंगे त इसी तरह के से आप कोई भी website को reload कर सकते हो या फिर कोई भी browser को आप reload करोगे यह reload हो रहा है ठीक है तो F5 से किसी भी internet के browser को reload कर सकते हो साथ-साथ जो है अपने computer को refresh भी कर सकते हो वहीं दोस्तों अगर आप MS Word में आ करके keyboard से F5 button दबा देते हो तो यहाँ पर देखोगे आप आप जो है find, replace और go to का यह dialogue box इस तरीके से आजाता है वहीं दोस्तों F5 से एक और काम होता है कि जब आप PowerPoint में slide बनाते हो तो F5 से उन slide को आप जो है run करा सकते हो अब बात कर लेते हैं दोस्तों F6 function key के बारे में तो F6 function key से आप जो है MS DOS में file को save कर सकते हो और साथ-साथ ज करसल जो है सीधा address बार में करसल चला जाता है जैसे कि देखिए अभी हम लोग जो है इस website पर है यानि Chrome browser में हमने ये website open की है और जैसे ही मैं keyboard से F6 button दबाऊंगा तो देखोगे यहाँ पर हमारा नेले color में यहाँ पर करसल highlight हो गया है और यहाँ पर अगर आप कुछ दूसरा भी type करना चाहे तो type करके search कर सकते हैं अगर आप दुबारा से keyword से F6 button दबाऊंगे तो दुबारा से देख सकते हो यहाँ पर हमारा करसल हमारे search बार में highlight हो गया है दोस्तों अब बात कर लेते हैं F7 function key के बारे में तो F7 function key से spelling and grammar को check किया जाता है जब आप MS Word में या फिर Excel म कोई भी text को type करते हो उसमें अगर कोई गलती हो जाती है तो उसके नीचे जो है underline सा आ जाता है red color का जैसे कि यहाँ पर मैंने कुछ text को लिखा है और यहाँ पर मैंने जानबुच के in text में जो है गलबड़ी की है जैसे कि देखे यहाँ पर need लिखा हुआ थो मैंने i यहाँ text में भी मैंने जो है गडबड़ी की है आप सभी को समझाने के लिए ताकि अच्छे से सीजे समझ में आए जब आप जो कोई भी spelling टाइप करोगे और इस तरीके से red color का आ जाएगा तो यानि कि आपकी spelling सही नहीं है और आप जो है इसे app 7 बटन से सही कर सकते हो आपको क्या क को suggest भी कर रहा है कि ये देखिए ये इस तरीके से document लिखाएगा अगर आपको ये गलत लग रहा है और ये वाला आपको suggest कर रहा है तो आप इस पर क्लिक कर दोगे तो देखिए यहां पर ये adjust हो जाएगा और यहां पर दुबारा से हमको document पर क्लिक कर देना है और buttons वाले option देखिए ये buttons है और इसी तरह के से इसे भी आप जो है यहां पर सही कर सकते हो यानि कि सारी की सारी spelling सही हो जाएगी लेकिन माल लेजिए आप जैसे की लड़का लिख रहे हो ठीक है और इसको आप इस पेस दबाओगी तो देखिए इसके नीचे तो ये फिर से red आ गया है तो इस condition में इसको हटाने के लिए आपको क्या करना है फिर से F7 button प्रेस करना है अभी आपको ये समझना है कि ये जो लड़का है ये तो इसी तरह से लिखाता है लेकिन computer में इसको ये जो है गलत बता रहा है तो हमें क्या करना है नीचे की side में ignore का option मिलेगा तो हम इसे ignore पर क्लिक करोगे तो देखो कि यहां से जो है red color का जो highlight था वो हट चुका है तो इस तरीके से आप F7 button का इस्तमाल करके spelling and grammar को check कर सकते हो दोस्तों अब बात कर लेते हैं F8 function key के बारे में कि आखिर F8 button से क्या होता है तो आपकी जानकारे के लिए बता दूँ F8 button से आप अपने system को boot कर सकते हो जब आप अपने system में जो है windows install करते हो इस समय जो है इस button का इस्तमाल किया जाता है जिससे जो है आप अपने system को boot वगरा कर सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं F9 function key button से क्या होता है तो F9 function key button से windows में कुछ नहीं होता है लेकिन Microsoft Outlook में आप email भेजने के लिए इ साथ ही MS Word में sum एक formula होता है उसको refresh भी कर सकते हैं चलिए मैं आपको MS Word में ले करके चलता हूँ और इस formula के पूरी complete जानकारी आपको बताता हूँ फिर आप अच्छे से समझ जाएंगे F9 button से क्या होता है देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने एक table बनाई है और मैं यहाँ पर Sum का formula automatic लगा होगा और जैसे ही आप जो है इसको OK करोगे तो देखोगे यहाँ पर जो है इसका Sum हो करके आजाएगा Sum का मतलब दोस्तों जोड होता है आप इसको जोड करके देख सकते हूँ 17 ही आएगा लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर मैं जो है इसको चेंज कर देता तो देखोगे अब जो है यह बदला नहीं है यानि यह refresh नहीं हुआ है तो इस condition में ही हम लोग जो है F9 बटन का इस्तमाल करते हैं देखिए अभी मैं जो है इसको इस तरीके से select कर लेता हूँ select करने के बाद आपको क्या करना है keyboard से F9 बटन दबाना है देखिए मैं जैसे ही keyboard से F9 बटन मैंने दबाया तो यह देखिए अब जो है यह refresh हो चुका है अब इसको आप जोड़ करके देख लिए इतना ही आएगा तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम F9 बट की बटन से क्या होता है तो इसे से किसी भी software के menu को जो है open करने के लिए किया जाता है इसे प्रेस करने से menu select हो जाते हैं और आप arrow keys की मदद से उसे खोड़ सकते हैं जैसे कि दोस्तों देखिए यह मैं MS Word में हूँ और यहां पर यह जो उपर की side में menu दे रहे हैं इसमें से मै जिसको भी open करना चाहूं उसे बड़े ही आसानी से F10 बटन से open कर सकता हूं इसके लिए मुझे mouse को हाथ भी नहीं लगाना है देखिए अब क्या करना है आपको अपने keyboard से सिर्फ F10 बटन दबाना है जैसे ही आप F10 बटन दबाओगे तो उपर की side में देखोगे जो भी एक एक लेटर सभी के यहां पर दिखाई दे रहा है जैसे कि मुझे जो है insert वाला menu open करना है तो उसके जो नीचे end प्रेस हुआ दिखाई दे रहा है आपको end लिखा हुआ है तो जैसे ही मैं keyboard से end बटन दबाओगा तो जो है insert का यह जो है button ओपन हो जाएगा और insert बटन ओप यहां पर देखिए और भी कुछ text यहां पर highlight हो चुके हैं जिस भी text को मैं यहां पर press करूँगा वो button यहां पर open हो जाएगा जैसे कि मैं यहां पर T press करूँगा तो table यहां पर open हो जाएगी जैसे मैं keyboard से T press करता हूँ तो देखिए T press करने पर फिर यह table open हो गया है और मैं table यहां से बना सकता हूँ और वहीं पर आप देख सेकते हो यहां पर फिर से जो है कुछ टेक्स जो है highlight हो गए है यानि अगर आप इन बटन्स का भी इस्तमाल करना चाहो तो आपको यह वाले text क्लिक करने होगे यानि प्रेस करने होगे तो दोस्तो इस तरीके से आप जो है किसी भी software में चाहे वो MS Word हो चाहे Excel हो चाहे PowerPoint हो चाहे आप Paint वगयरा भी इस्तमाल कर रहे हो तो आप जो है उसमें F10 बटन से किसी भी menu को जो है open कर सकते हो दोस्तो अब बात कर लेते हैं F11 function की बटन के बारे में तो generally हम लोग जो है F11 बटन का इस्तमाल full screen करने के लिए करते हैं जब आप YouTube पर वीडियो वगयरा देखोगे तो जैसे ही आप keyboard से F11 बटन दबाओगे तो यह full screen mode में इस तरीके से आ जाता है दुबारा से आप जब F11 बटन दबाओगे तो यह जैसे पहले था वैसे हो जाएगा वहीं अगर आप जो है इंटरनेट पर कोई वीडियो वगयरा देख रहे हो फिर भी अगर आप F11 बटन दबा देते हो तो यह full screen में आ जाता है इसके बाद जो है फिर से यह देखिए उपर की side में एक message आ रहा है कि इसको जो है F11 से ही आप जो है इसको फिर से उसी condition में ला सकते हैं F11 से इसको full screen कर सकते हैं और F11 से इसको exit भी कर सकते हैं दोस्तो अब हम लोग बात कर लेते हैं सबसे last function key के बारे में यानि F12 function की button से क्या होता है तो आपकी जानकारे के लिए बता दूँ F12 function की button से save as का direct box आता है जिसमें जो है आप अपने document को दुबारा से save कर सकते हो और साथ में अगर आप जो है control के साथ F12 button को एक साथ प्रेस करते हैं तो जो पहले से save की गई file है उसको open भी कर सकते हो example के लिए मैं इस file को जो है save as करना चाहता हूं तो मैं keyboard से सिर्फ F12 button दबाऊंगा तो देखिए इस तरीके से एक box आयागा और आप जो है इसे save कर सकते हो अगर आप जो है keyboard से control plus F12 button दबाते हो तो देखिए कि open का dialogue box आया है और पहले से जो भी file आपने save की है इस पर click करके आप जो है यहां से इसे open कर सकते हो तो दोस्तों यह था F1 button से ले करके F12 button तक जो भी shortcuts बनते हैं जो भी इस shortcut से जो कुछ भी होता है वो सब मैंने यहां पर लिख करके भी रखा है और आप सभी को पूरा complete समझाने का प्रियास भी किया है वो भी live एक एक चीज मैंने आप सभी को बताई है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप like कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर share करिए और चैनल पे अगर नए हो तो subscribe कर लेना मेरे भाई और दोस् तो function key के shortcut है इन्हें जो है आप यहां से note down भी कर सकते हो कि किस function key से क्या होता है अगर आप इसका PDF चाहते हो तो आप हमें नीचे comment करके जरूर बताईए हम इसका PDF भी आपको दे देंगे दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment करके जरूर वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजेगा